उत्तराखंड विधानसभा में UCC का बिल पास हो गया है और बिल को मंगलवार को विधानसभा में पेश किया गया था। विपक्ष के हंगामे के चलते ये बिल मंगलवार को पास हो नहीं पाया था। विपक्ष बिल को सिलेक्ट कमेटी के पास भेजने की लगातार मांग पर अड़ा हुआ था। फिलहाल ये बिल विधानसभा में पास हुआ है। अब इसे राज्यपाल के पास भेजा जाएगा पहले और राज्यपाल की मंजूरी के बाद में ये कानून बन जाएगा। इसके साथ ही उत्तराखंड आजादी के बाद UCC लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन जाएगा। ऐसे में ये जानना समझना जरूरी है कि अगर कानून UCC बन जाता है तो उत्तराखंड के हिंदू और मुस्लिम दोनों ही समुदाय के लिए क्या कुछ बदल जाएगा। इस्लाम में लड़के और लड़कियों की शादी की कोई उम्र तय नहीं है और मुसलमान ये मानते हैं कि अगर लड़के या फिर लड़कियां लायक हो गई हैं तो उनको फौरन शादी यानी उनकी फौरन शादी करा देनी चाहिए। मुस्लिम पर्सनल लॉ के मुताबिक युवावस्था में लड़कियों की शादी करवा देनी चाहिए और युवावस्था आमतौर पर तेरह से पंद्रह साल मानी जाती है। लेकिन उत्तराखंड के UCC बिल में, जिसकी हम लगातार बात कर रहे हैं, सभी धर्मों में अब शादी की एक ही कानूनी उम्र तय होगी। मुस्लिमों में शादी की शादी के लिए लड़कों की कानूनी उम्र इक्कीस साल और लड़कियों के लिए अट्ठारह साल होने जा रही है। मुस्लिमों में चार शादी यानी निकाह की इजाजत है, इसे ही बहु विवाह कहते हैं। बाकी सभी धर्मों में इस पर पूरी तरह से रोक है, प्रतिबंध है। UCC के बिल में बहु विवाह को सभी धर्मों के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया है। प्रस्तावित बिल में दूसरी शादी तब तक नहीं की जा सकती है जब तक पति या फिर पत्नी जीवित है या फिर तलाक नहीं हुआ है। पहली पत्नी के जीवित रहते और बगैर तलाक लिए दूसरी शादी नहीं हो सकेगी। इस्लामी कानून के मुताबिक मुस्लिम व्यक्ति अपनी संपत्ति का एक तिहाई हिस्सा किसी को भी दे सकता है, जबकि बाकी का हिस्सा उसके परिवार के सदस्य को मिलता है। अगर मरने से पहले कोई भी वसीयत नहीं लिखी गई है तो फिर संपत्ति का बंटवारा कुरान और हदीस में बताए गए तौर तरीकों से होता है। फिर भी एक तिहाई हिस्सा दूसरे को देना जरूरी है। अब हिंदुओं के लिए क्या कुछ प्रावधान होगा या फिर क्या कुछ बदलाव होंगे वो भी समझ लेते हैं। UCC के बिल में हिंदुओं के लिए एक बड़ा बदलाव पैतृक संपत्ति और स्व अर्जित संपत्ति को लेकर हुआ है। वो क्या है? वो ये है कि UCC में उत्तराधिकार की एक कैटेगरी वन में माता और पिता दोनों को ही शामिल कर दिया गया है। अब तक ये होता था कि अगर किसी व्यक्ति की बगैर वसीयत तैयार किए मौत हो जाती है तो उसकी संपत्ति कैटेगरी वन के उत्तराधिकारियों में बढ़ती है। अब इनके नहीं होने पर कैटेगरी टू के उत्तराधिकारियों को मिल जाती है। अब कैटेगरी वन में उत्तराधिकारियों में बच्चे, विधवा, माता और पिता दोनों ही शामिल होंगे, जबकि हिंदू उत्तराधिकारी कानून के तहत कैटेगरी वन में सिर्फ माता थी और कैटेगरी टू में सिर्फ पिता थे। हिंदू कानून में भाई बहनों को कानूनी उत्तराधिकारी के रूप में शामिल नहीं किया गया है, लेकिन UCC के कानून बनने के बाद में किसी की संपत्ति उसके माता-पिता के जरिए उसके भाई बहन को भी मिल सकती है। तो ये खास बातें हैं जो इसके बाद यानी UCC के बाद में इन नियमों में बदलाव हो जाएगा और ये बड़े बदलाव के तौर पर देखे जाएंगे।